दोस्तों, मैं अमित शास्त्री आज चर्चा करने वाला हूँ हिंदी व्याकरण के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होंगे। चलिए तो हम शुरुआत करते हैं। पहला है प्रश्न, नौ बजने को दस मिनट हैं, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा? कमेंट में आपको भी उत्तर बताते जाना है। देखते हैं कितने भाई बंधु, कितनी तैयारी आपकी है, किस प्रकार की आपकी पढ़ाई है। तो नौ बजने को दस मिनट हैं, तो इसमें आपको बता दें इसका सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, नौ बजने में दस मिनट हैं, नौ बजने को नहीं होता, नौ बजने में, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा। अगला देखें, कपिस और कपीस का अर्थ है, ठीक है, तो एक तो आपको पता ही होगा कि कपीस मतलब तो होता है बंदर, तो पहले देख लो बंदर किसमें है, दो में है, ठीक है। अब कपिस थोड़ा शब्द लोगों को लग रहा होगा तो कपिस मतलब गर्मी तो होता नहीं, हाँ कपिस मतलब मटमेला होता है, इसलिए इसका उत्तर ठीक क्या हो जाएगा, चार नंबर इसका उत्तर ठीक हो जाएगा। इस प्रकार से हमें लगाना पड़ता है, ठीक है। आप हमारे ऐसे वीडियो को देखते जाए, आपका इतना अभ्यास हो जाएगा कि आप कहीं भी हिंदी व्याकरण में गलती कर करके नहीं आएंगे, और आपको पूरी तैयारी व्यवस्थित सिलेबस के अनुसार करनी है तो फिर आपके लिए पूरा क्रम से अध्ययन मिलता जाएगा। अगला देखें, पेड़ों पर मैना बैठी है, पेड़ों पर मैना बैठी है, इस वाक्य का शुद्ध रूप होगा। अब पेड़ों पर मैना बैठी है तो जम नहीं रहा है कि पेड़ बहुत सारे बोला मैना एक है, इसलिए क्या होना चाहिए, पेड़ पर मैना बैठी है, ठीक है, तो एक नंबर इसका उत्तर सही हो जाएगा। हमारे उत्तर बताने से पहले आपको कमेंट करना है, इसलिए कमेंट खोल लें बिल्कुल और तैयार। अगला है, छंद का नाम बताइए, कौन सा छंद ये बताना है, तो है को पापे हैं पंच तत्व प्राप्त सुनी जम गंधावत। अब यदि छंद का पता लगाना है तो ये कैसा है, मात्रिक छंद है, तो इसमें मात्राएं हमें गिननी पड़ेंगी, टोटल कितनी है, ठीक है। दो मात्राओं का ऐसा चिन्ह रहता है, एक का ऐसा, तो अपन देखते हैं कोऊ, कोऊ में का में ओ की मात्रा दो है। बिल्कुल इसको ध्यान से सुनना, मैं जो बता रहा हूँ मात्राएं कैसे गिननी है आपको आज पता चल जाएगा, तो आप आसानी से सीख जाएंगे। कोऊ का में ओ की मात्रा है तो इसको दो मात्रा गिनेंगे, दो हो गई, ऊ में एक तीन, बड़ा पा है इसलिए दो मात्राएं पाँच, पी में छोटी की मात्रा इसलिए एक ही गिना जाएगा, फिर हा में भी एक, पंच में चंद्रबिंदी लगी है तो आपको बता दें कि जहाँ पर चंद्रबिंदी होती है उसको एक ही गिनते हैं, अलग से मात्रा नहीं गिनते, तो पा का एक गिनेंगे। चा, चा के और आधा ता है तो चूंकि बाद में है तो चा को ही डबल गिनते हैं। किसी भी शब्द के बाद में जैसे त्वा वा में आधा ता लगा है तो उसको इसके साथ डबल नहीं गिनेंगे, चा के साथ डबल गिनेंगे, तो चा का अपन क्या हो जाएगा डबल, ठीक है, और वा का क्या हो जाएगा एक, तो यहाँ पर कितनी हो गई दो, दो और एक तीन और दो पाँच और एक छः सात आठ और दो दस और एक ग्यारह, ग्यारह मात्राएं इस तरफ हो गई, ठीक है। अब दूसरे तरफ का गिनते हैं, दो प्रा की दो, ठीक है, और ता की एक तीन, और सा में छोटी चू की छोटे ऊ की मात्रा इसलिए एक ही गिनेंगे, और नी में भी छोटे की इसलिए एक ही गिनेंगे, तो यहाँ पर कितनी हो गई पाँच, और जग जम गन चार हैं सीधा, मतलब ठीक है एक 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 एक, तो चार पाँच चार नौ, धा बड़ा है तो उसकी गिनेंगे दो, ठीक है, तो कितनी हो गई ग्यारह, वा और ताकि एक एक दो तेरह, तो इस तरफ है ग्यारह और फिर अगले में है तेरह। तो इस प्रकार से जहाँ पर होता है वहाँ पर देखो आपको उल्लाला तो होता नहीं, गीत का भी नहीं, हरि गीत का, तो रोला छंद होता है, क्योंकि दोहा का उल्टा है। दोहा में तेरह ग्यारह होती हैं और रोला में ग्यारह तेरह होती हैं। तो इस प्रकार से ये उत्तर ठीक हो जाएगा। दोस्तों हमें उम्मीद है आपको पसंद आ रहा होगा। ऐसे बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पर डले हैं, आपको तो टॉप फिफ्टी स्टडी यूट्यूब पर सर्च करके उसको सब्सक्राइब कर लेना है, प्लेलिस्ट में जा कर के सारे वीडियो आपको देख लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लाइक जरूर कर देना। देश निकाला का सामासिक विग्रह होगा। देश निकाला मतलब देश से निकाला, चार नंबर इसका उत्तर ठीक हो जाएगा। कहाँ से निकालते हैं? देश से, इस प्रकार से होता है। अब देखें, संक्षिप्तीकरण करते समय संक्षिप्तता एवं खाली स्थान को बनाए रखना जरूरी है। किसी भी चीज का संक्षिप्तीकरण कर रहे, छोटा कर रहे, तो संक्षिप्तता के साथ क्या प्रवाहात्मकता भी जरूरी है, नहीं तो उसका प्रवाह खत्म हो जाएगा ना, तो फिर पढ़ने में आनंद नहीं आएगा। इसलिए एक नंबर इसका उत्तर ठीक हो जाएगा। अगला देखें, कमेंट में आपको उत्तर बतलाना है। आप सोच रहे होंगे सर हम कम समय दे रहे हैं उत्तर बताने के लिए, देखिए हमें आपका समय बचाना है और साथ में आपसे कमेंट में उत्तर भी चाहिए, तो आप थोड़ा स्पीड बढ़ाएं, कमेंट में उत्तर दें मेरे बताने से पहले। राष्ट्रभाषा किसका प्रतिनिधित्व करती है? राष्ट्रभाषा है चूंकि, तो किसका प्रतिनिधित्व करेगी? राष्ट्र का। तो राष्ट्रभाषा संपूर्ण राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है, संपूर्ण राष्ट्र का। तीन नंबर उत्तर ठीक हो जाएगा। अगला देखें, रिक्ति को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो रिक्त पद निकलते ना, वही रिक्ति, तो रिक्ति को क्या कहते हैं? वैकेंसी। ये है, कितनी वैकेंसियां निकली आप हमेशा कहते। उत्तर बिल्कुल आपको पता होता है कई बार, लेकिन आप फिर भी पेपर में गलत करके आ जाते हैं। इसलिए हम प्रैक्टिस सेट लगवा रहे, हिंदी कर रहे कि आप वो गलती ना करें कि आपको बनते हुए भी आप गलत करके आएँ, वो गलती से हमें बचाना है, बाकी तो याद करानी है। सारी पृथ्वी के राजा को कहते हैं, जो सारी पृथ्वी का राजा होता है उसको क्या कहते हैं? देखो चक्रवात तो कहते नहीं, आप जानते, चौधरी भी नहीं कहते, चक, तो चक्रवर्ती जो समस्त पृथ्वी का राजा होता है, सबसे श्रेष्ठ राजा, ठीक है। अगला देखें, सर्प का पर्यायवाची बताओ। सर्प मतलब सांप, तो इसका पर्यायवाची पहले नंबर पे दिया है भुजंग, ठीक है, भुजंग सर्प का। अगला देखते हैं, सिने एक्सप्रेस कहाँ से प्रकाशित होता है? तो सिने एक्सप्रेस आपको बता दें कि इंदौर से प्रकाशित होता है, ठीक है।
आईना को आईना को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? ठीक है, तो शीशा या दर्पण कहते हैं आईना को। आप लोग भी बोलते ही हैं शीशा या दर्पण। औचट को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? औचट मतलब आवश्यकता से अधिक, उसको क्या बोलते हैं? औचट, आवश्यकता से अधिक। बिल्कुल रट लीजिए आप इन प्रश्नों को। वृत्ति और मजदूरी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? वृत्ति और मजदूरी, एक नंबर सही हो जाएगा वेज। ठीक है, ये सही है। हाँ, आगे देखते हैं। वह देर में सोकर उठता है। चलिए बताइए क्या होगा इसका शुद्ध रूप। भाई देर में आप ही किसी से बोलते हो तो आप क्या बोलते हैं? आप देर से सोकर, देर से, या वह देर से सोकर उठता है, ये होना चाहिए। तो वह देर से सोकर उठता है, तीन नंबर ठीक हो जाएगा। अब खुद बिल्कुल लगा के देख लीजिएगा। आगे देखें, बच्चे बूढ़े किस शब्द युग्म के अंतर्गत आते हैं? क्या कह रहे हैं? बच्चे और बूढ़े। ठीक है, बच्चे बूढ़े, तो सीधा विलोम आपको दिखाई रहा है कि बच्चे और बूढ़े विलोम शब्द के अंतर्गत आता है। पर्याय युग में दिया ना तो कंफ्यूज नहीं होना, पर्याय युग मतलब पर्यायवाची युग में है क्या, ऐसा। अगला देखें, यहाँ पर रस का नाम बतलाना है। तो बिंद के वासी उदासी तपो बृहदारी महाबिनु नारी दुखारे। ठीक है, और गोतमतीय तरी तुलसी सो कथा सुनी मैं मुनि वृंद सुखारे, हैं हैं शिला सब चंदमुखी पर से पद मंजुल कंज दिखा। एक तरह तो तपोव्रतधारी कह रहे, एक तरफ नारी की बात करते हैं, हास्य की प्रकटित हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा रस हो जाएगा? हास्य रस। पढ़ करके ही आता है, देखो इसके लिए अभ्यास करना पड़ता है रस पहचानने के लिए। आप ऐसे ही हमारे क्वेश्चन लगाते रहें, आपको अभ्यास हो जाएगा। बाकी अलग ट्रिक से हम जो रस पढ़ाएंगे तो उसमें तो आपको रट ही जाएगा। रस का नाम बताओ। जता पंख बिनु खग अति दीना, मनी बिनु फन करिवर करहीना, अस मम जीवन बंधु बिन तो ही, जो जड़ देव जिया भय मोही। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, देखो जथा पंख बिनु खग अति दीना, जैसे कि पंखों के बिना पक्षी कैसा होता है, अति दीन होता है, दुखी होता है। मनी बिनु फन करिवर करहीना, अब दीन हीन ऐसी जहाँ पर बात आए आप खुद समझ जाए कौन सा रस होगा। करुणा की बात आ रही है तो कौन सा रस हो जाएगा, करुण रस यहाँ पर हो जाएगा। इतना ही समझ सकते हैं। अगला देखें, ये कई बार पूछा गया, कर का अर्थ है, कर मतलब एक तो हाथ होता है तो हाथ इन तीन में दिया है, ठीक है। फिर दूसरा कर का जो अर्थ है वह किरण भी होता है, ठीक है। और कर का अर्थ एक जो आप कर भरते हैं टैक्स, तो चार नंबर इसका उत्तर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आगे आदि का अर्थ है, आदि मतलब पहला, प्रथम, ठीक है, तो आदि का अर्थ क्या हो जाएगा, प्रथम। आगे बढ़ते हैं, आदि अंत किस शब्द युग्म के अंतर्गत है? आदि और अंत मतलब आदि मतलब प्रारंभ, अंत मतलब समाप्त, तो क्या हो जाएगा, विलोम शब्द है, सीधा सीधा आपको दिखाई दे रहा है। अब है राजभाषा, उस भाषा को कहते हैं जिस भाषा के द्वारा, राजभाषा किस भाषा को कहते हैं? तो आपको बता दें, जिस भाषा के द्वारा किसी राज्य के प्रशासनिक कार्यों को संपन्न किया जाता है। याद रखिएगा, राजभाषा में क्या होता है, किसी राज्य के प्रशासनिक कार्य क्या होते हैं, संपन्न किए जाते हैं, प्रशासनिक कार्य संपन्न होते हैं। अगला देखें, साहित्य गुंजन नामक साहित्यिक पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? तो आपको बता दें, साहित्य गुंजन इंदौर से प्रकाशित होती है। कहाँ से होती है? इंदौर से। अब है चार मासों का समूह का समस्त पद होगा। चार मासों का समूह, इसको क्या कहेंगे? तो चार मास, तो क्या हो जाएगा? चौमासा। ठीक है। और चौराहा किसको कहते हैं? चार राहों का समूह को चौराहा कहते हैं। याद रखिएगा, यहाँ पे चार मासों का पूछा है, इसलिए क्या हो जाएगा? चौमासा। आपको जल्दबाजी में उत्तर नहीं लगाना है, नहीं तो जल्दी लगा के आगे बढ़ गए, बिल्कुल ध्यान से देखना है। चलिए, इस सामने बिल्कुल हम पेपर के ही प्रश्न लाए हैं जिससे आपको बिल्कुल समझ में आ जाए, ऐसे प्रश्न आते हैं। चार पैरों वाला को इनमें से क्या कहते हैं? जिसके चार पैर होंगे, पैर मतलब पद, तो आप देख लें चतुष्पद मतलब चार पैर। ठीक है, इस प्रकार से आप सीधे आंसर लगा सकते हैं। अब देखें चिरंतन का विलोम होगा। चिरंतन का पहले यदि हम किसी चीज का विलोम जानना है तो उसका अर्थ आना चाहिए। चिरंतन मतलब चिरकाल से जो चला आ रहा है, प्राचीन काल से जो चला आ रहा है, तो चिरंतन का क्या हो जाएगा? अब आप आसानी से लगा सकते हैं नश्वर, जो मतलब प्राचीन से चिरकाल से हमेशा से है, तो वो चिरंतन हो गया। और नश्वर मतलब जो नाश को प्राप्त हो गया, नश्वर हो गया। ठीक है, अगला देखें, वाक्य का नाम बताओ। रमेश ने बताया कि वह घर जा रहा है। वाक्य होते हैं मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य, ये सब कुछ आपको बिल्कुल ट्रिक के साथ पूरे सिलेबस के अनुसार पढ़ाया जाता है हमारे चैनल टॉप फिफ्टी स्टडी पर। तो आप जुड़े रहें और प्ले लिस्ट में जाकर के आप सभी सब्जेक्ट की, चाहे आप संस्कृत पढ़ रहे हो, चाहे पर्यावरण, चाहे बाल विकास, किसी भी चीज़ की आप तैयारी कर रहे हो, चाहे हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण, सब कुछ यहाँ पर आपको उपलब्ध मिलता है। तो रमेश ने बताया कि वह घर जा रहा है, कैसा है? तो रमेश ने बताया कि वह घर जा रहा है, मिश्रित वाक्य है। ठीक है, संयुक्त होता है तो और वगैरह लगा रहता है, सरल होता है तो सीधा कि राम घर जा रहा है, रमेश घर जा रहा है, ऐसा हो जाता है, इसलिए मिश्रित वाक्य हो जाएगा। अगला देखें, इस वाक्य को सरल कीजिए। इस वाक्य को सरल कीजिए, इसको मतलब सरल में परिवर्तित करना है। तुम बाहर गए और वह रोने लगा। ठीक है, अब सरल वाक्य बनाना ये है कैसा? संयुक्त वाक्य है। तुम बाहर गए वह रोने लगा, ठीक है, तो संयुक्त है। अब इसको सरल मतलब तुम्हारे बाहर जाते ही वह रोने लगा। अब देखो ये कहाँ पर लिखा है, ये तीन नंबर पर, क्योंकि आप खुद सोच लें कि आप जब वाक्य बोलते, किसी से बात करते तो कैसे बोलेंगे जिससे वो सही प्रतीत हो। ठीक है, तुम्हारे बाहर जाते ही वह रोने लगा।
दोस्तों अभी तक लाइक ना किया हो तो एक बार लाइक जरूर कर देना और कमेंट में बताना कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिससे पूरे सिलेबस के अनुसार वीडियो आए। इस वाक्य को संयुक्त वाक्य में बता बदलिए। कठोर बनकर भी सहृदय बनो, कठोर बनकर भी सहृदय बनो। अब इसको संयुक्त बनाना है तो कठोर बनो परंतु सा, क्योंकि दोनों बात करें कि भाई कठोर तो हो लेकिन सहृदयी भी बनो, केवल कठोर ना रहो, ठीक है। तो कठोर बनो परंतु सहृदय बनो, ये हो गया। अगला देख लेते हैं। अगला है अलंकार का नाम बताओ। रस, छंद, अलंकार ये तो पूछे जाते हैं, तो अलंकार का नाम बताना है। साथ ही संधि और समास की बहुत अच्छी ट्रिकें के साथ हमने वीडियो पढ़ाया है, तो आप वो जरूर देख लीजिएगा। तो अलंकार का नाम यहाँ पूछा है। हनुमान की पूंछ में लगन ना पाई आग, लंका सारी जल गई, गए निशाचर भाग। अब ये इतना सरल है, इतने बारे पूछा गया है, तो मैं चाहता हूँ इसका कमेंट में उत्तर आप लोग दें। का नाम बताओ। प्रिय प्रवास की बात चलत ही सूखी गया तिये कोमल गात। जैसे ही प्रिय प्रवास की बात चली तो कोमल गात उनका सूख गया, मतलब इतनी बड़ा चढ़ा करके बिल्कुल बात कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। ठीक है, वो हमें पढ़ करके समझना पड़ता है। आगे देखते हैं, सही विकल्प चुनिए। क्या चुनना है? खाली स्थान और शब्द चयन में विशेष ध्यान देने से कविता भाव संप्रेषण में सहायक होती। किस किस में? तो आपको बता दें कि इसका उत्तर कमेंट में आपको ही बताते जाना है और फिर हम भी बताते जाएंगे। ठीक है, तो अलंकारों के सार्थक प्रयोग से क्या होता है कि अलंकारों के सार्थक प्रयोग और शब्द चयन से भाव संप्रेषण में सहायता मिलती है। आगे देखते हैं, सही विकल्प चुने। रस खाली स्थान है, कैसा है? जब रस होता है तो क्या आता है? आनंद। तो रस कैसा है? आनंद स्वरूप। एक और बात बता दें, आपने चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, क्योंकि ऐसे बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो चाहे हिंदी के हों, चाहे संस्कृत के हों, चाहे बाल विकास आदि के हों, हम आप तक लेकर के आते रहते हैं। चैनल पे बहुत से वीडियो अपलोड हैं, आप प्ले लिस्ट में जा कर के आपको जो भी वीडियो देखना है जरूर देखें। और आप यदि पूरी तैयारी सिलेबस के अनुसार करना चाहते हो तो यूट्यूब पर सर्च करें टॉप फिफ्टी स्टडी और इस हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ जाएं। आपको हम पूरी तैयारी top fifty study YouTube channel के माध्यम से कराएंगे। आगे देखें, सही विकल्प चुनें। भाव दशा के कारण वचन में आए परिवर्तन को क्या कहते हैं? भाव दशा के कारण यदि वचनों में परिवर्तन आ रहा तो क्या कहेंगे उसको? वाचिक। ठीक है, अब वाचिक क्या कह लेंगे, क्योंकि भावों में परिवर्तन आ रहा है तो अनुभाव कहलाएगा। क्या कहलाएगा? वाचिक अनुभाव। आगे देखते हैं, सही विकल्प चुनिए। काव्य, कविता या पद्य साहित्य की वह विधा है जिसमें किसी कहानी या मनोभाव को खाली स्थान किसी भाषा के द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है। किस रूप से किया जाता है? तो आपको बता दें कि यहाँ पर कलात्मक रूप से कविता में वह प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं, पल्लवन में सूत्र वाक्य विचार या भाव को क्या दिया जाता है? पल्लवन में विस्तार दिया जाता है तो क्या हो जाएगा? मात्र विस्तार दिया जाता है। ठीक है, मात्रा विस्तार नहीं होगा, मात्र होगा, याद याद रखिएगा। आगे बहुत अच्छे अच्छे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वीडियो पूरा देखना। पल्लम, पल्लवन पल्लवन और गद्य से पूछे जाते हैं कई बार क्वेश्चन, लोग सबसे ज़्यादा इसी क्वेश्चनों में गलती करके आते हैं हिंदी में, इसलिए आप पढ़ लें। पल्लवन सामान्यतः खाली स्थान भाषा में किया जाता है, तो किसमें? गद्य भाषा में किया जाता है पल्लवन। पल्लवन और संक्षिप्तीकरण दो चीजें हैं। संक्षिप्तीकरण करते समय क्या करना चाहिए? अलंकार शैली का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जब संक्षिप्तीकरण क्या कर रहे हैं तो अलंकार शैली का प्रयोग नहीं करना है, याद रखना इस बात को। ज्ञान की किसी विशेष विधा कार्य क्षेत्र में प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? तो पारिभाषिक शब्दावली। किसी विशेष विधा या कार्य क्षेत्र में जो शब्दों का प्रयोग कहलाता है वो क्या है? पारिभाषिक शब्दावली है। आगे, चमत्कार की क्षमता रखने वाले एक ही श्लोक को खाली स्थान कहते हैं। तो इसमें चमत्कार की क्षमता ऐसा एक ही श्लोक वह क्या कहलाता है? मुक्तक। आपने सुने होंगे कबीर इत्यादि के दोहे हैं वो, मुक्तक चार लाइन के होते हैं। ठीक है, आगे देखें, खंड काव्य में मुख्य चरित्र की किसी एक प्रमुख विशेषता का चित्रण होने के कारण अधिक खाली स्थान नहीं होता। क्या नहीं होता? विविधता और विस्तार नहीं हो पाता है, क्योंकि एक ही मुख्य चरित्र रहता है खंड काव्य में। महाकाव्य होता तो उसमें पूरा जीवन चरित्र रहता है, इसलिए वहां पर हो जाता विविधता विस्तार, खंड काव्य में नहीं हो पाता वो। हाथी का पर्यायवाची कई बार पूछा गया है, हाथी का पर्यायवाची बताओ, तो सबको पता है कि मतंग क्या होता है, हाथी का पर्यायवाची होता है। सही आंसर है मतंग, आप लगा लीजिएगा। हमारे बताने से पहले आप भी कमेंट में उत्तर बता सकते हैं, और यूट्यूब पे आपको सर्च करना है टॉप फिफ्टी स्टडी, और इस चैनल से आपको जुड़ जाना है, पूरी तैयारी यहाँ पर हम आपको कराएंगे। इनमें से क्या कविता के पदों में सक्रियता और प्रभावशीलता लाता है? क्या लाता है? तो आपको बता दें काव्य गुण। काव्य गुण है वह कविता के पदों में सक्रियता प्रभावशीलता लाता है। निम्न में से ओड़ा प्रत्यय से बना शब्द, प्रत्यय शब्द के बाद लगते हैं तो ओड़ा आप देख लें किसके बाद में है, तो हसोड़ा क्या बन जाएगा? हसोड़ा। देखिए ये है ओड़ा, ठीक है, हसोड़ा ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखें, निम्न में से गार प्रत्यय से बना शब्द। अब गार देखो किसमें, इसमें तो गर है लास्ट में, इसमें भी गर है, इसमें भी, इसमें है गार, तो मददगार, ये उसका उत्तर ठीक हो जाएगा। ऐसे हमें सही उत्तर लगाना है, पहचानना है। ठीक है, वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों, ऐसे प्रश्न आगे भी आप तक आते रहें। ठोस का विलोम है, ठोस का विलोम क्या हो जाएगा? ठोस मतलब कठोर, तरल, ठोस का विलोम क्या हो जाएगा? तरल। बिल्कुल स्पीड से हमें लेना है, समय को बचा करके आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम कंप्लीट कराने का प्रयास करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न के लिए। भाषा की सबसे छोटी इकाई बोली किसकी इकाई है? तो बोली भाषा की सबसे छोटी इकाई। ठीक है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? ध्वनि या वर्ण। ठीक है, ऐसे ही बोली किसकी है? तो बोली भाषा की छोटी इकाई है, याद रखिएगा। मैंने उसे बहुत समझाया परंतु वह नहीं समझी। अब एक कौन सा वाक्य है? तीन प्रकार के वाक्य अपन पढ़ चुके हैं, मिश्र वाक्य, संयुक्त, सरल और निषेधात्मक आदि वाक्य अर्थ के आधार पर आठ प्रकार के भी पढ़े हैं। तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैंने उसे बहुत समझाया परंतु वह नहीं मानी, कैसा वाक्य है? तो परंतु वगैरह जो आ जाए और आ जाए तो हमने बताया था संयुक्त वाक्य होता है। मैंने उसे समझाया एक वाक्य परंतु वह नहीं समझी, दूसरा तो संयुक्त वाक्य हो गया। ठीक है, अब देखें नीचे दिए गए वाक्य के लिए सटीक मुहावरा बताइए। इसके लिए मुहावरा बताना है, वाक्य दिया है बहुत अधिक परिश्रम करने वाला। तो बहुत अधिक जो परिश्रम करता है उसके लिए अपन क्या कहते हैं? कोल्हू का बैल कहते हैं ना, कोल्हू के बैल जैसे पिल रहे हो भैया, बहुत अधिक परिश्रम कर रहे, तो कोल्हू का बैल। मुहावरा लोगोक्ति हम डेली वैसे भाषा में अपने प्रयोग करते हैं, इस पहचानने की जरूरत है। इसके लिए भी सही मुहावरा बताना है, क्या है? राम उससे जब पुस्तक मांगने लगा तो वह खाली स्थान करने लगा। अपन किसी से कुछ मांगते उसको नहीं देना हो तो वो क्या करते हैं? वह करते हैं आना कानी। अपन नहीं कहते भैया आना कानी कर रहा है, वो ऐसा काम कर ही नहीं रहे, दे ही नहीं रहे, तो आना कानी इसका उत्तर ठीक हो जाएगा। आगे देखते हैं, एक और बात बता दें, यदि आप संस्कृत के लिए आपको अभी तक व्यवस्थित अध्ययन नहीं मिला हो तो आप टॉप फिफ्टी स्टडी चैनल पर जाकर के प्ले लिस्ट में जाकर के आप संस्कृत के व्याकरण के, पेडागोजी के, संधि, समास आदि सारी कक्षाओं को पढ़ सकते हैं। युवकों को खाली स्थान होने पर ही विवाह करना चाहिए। क्या होने पर? अपन कहते भैया अपने पैरों पर खड़े हो जाओ तब शादी कर लेना। आगे नीचे दिए गए मुहावरे का अर्थ बताइए। दाग लगना। दाग लगना मतलब क्या होता है? कलंक लग जाता है। अपन बोलते हैं ना तुम्हें दाग लग गया भैया, कलंक लग गया, ऐसा गलत काम किया तो इस प्रकार से हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखती जाइए। नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ बताइए। ठीक है, तो अम, अमूल और अमूल्य। अमूल जिसका मूल नहीं हो वो क्या कहलाता है? अमूल। मूल मतलब होता है जड़, तो एक हो जाएगा जड़ रहित। ठीक है, और फिर अमूल्य, अमूल्य मतलब जिसकी कोई कीमत नहीं हो, जिसकी कोई कीमत या बहुत अधिक कीमत हो, ऐसे उसके कोई सामान्य मूल्य ना लगा सके, तो जड़ रहित और कीमती। इस प्रकार से तीन नंबर उत्तर सही हो जाएगा। और देखें निम्न नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ बताइए। असाध्य और असाधु। असाध्य मतलब होता है जो आसानी से साध्य ना हो, मतलब कठिन हो, एक तो हो जाए कठिन। और असाधु मतलब होता है दुष्ट व्यक्ति। तो कठिन और दुष्ट कहाँ लिखा है? शुद्ध ये लिखा है, कठिन और दुष्ट। चार नंबर इसका उत्तर सही हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन आपको पसंद आ रहे होंगे, वीडियो को लाइक ना किया हो तो जरूर कर दीजिएगा।
आगे देखें, अबली और आबिल का अर्थ, अबली और आबिल का अर्थ बताना है। तो अबली तो आप जानते हैं, पंक्ति लगा देना तो पंक्ति हो जाएगा, ठीक है। एक क्या हो जाएगा? पंक्ति। अब दूसरा है आबिल, तो आबिल का अर्थ होता है गंदा। क्या होता है? गंदा। तो पंक्ति और गंदा, ठीक है, ये सही हो जाएगा। आगे, पंचपात्र में कौन सा समास है? कई बार पूछा गया। तो हमने बताया था कि पहला शब्द संख्यावाची जहां पर होता है वहां पर दिगु समास होता है, ठीक है। तो दिगु, संख्यावाची दिगु याद रखिएगा। यहाँ पर रस का नाम बताना है। प्रिय पति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जलदि निम्न का सहारा कहाँ है, अब तक जिसको मैं देख के जे चुकी वह हृदय हमारा नेत्र तारा कहाँ है। तो यहाँ पर कौन सा, अब यहाँ पर बिछुड़ने की बात हो रही है कि भैया कहाँ है, तो करुण रस यहाँ पर हो जाएगा। करुणा प्रकट हो रही है अपने पति के लिए, ठीक है, इसलिए वह करुण रस यहाँ पर हो जाएगा। अगला देखते हैं, छंद शब्द का मुख्य अर्थ। छंद शब्द का मुख्य अर्थ बंधन है। खाली स्थान नियमों के आधारित काव्य रचना को छंद कहा जाता है। तो कौन कौन से नियम है वो बताना है। तो देखें छंद में क्या क्या होता है, आप सबको बिल्कुल याद होना चाहिए। तो कई बार पूछा जाता है, गति होती है, तुक होती, मात्रा विराम। तो कहाँ है गति, तुक, मात्रा विराम, ठीक है, इस प्रकार से इसका उत्तर ये सही हो जाएगा। और अगला देखते हैं, उससे पहले बता दें लाइक जरूर करना दोस्तों, शेयर करने, शेयर भी अपने दोस्तों तक कीजिए जिससे वो लोग भी हिंदी अच्छे से पढ़ सके। आगे देखें, खाली स्थान से व्यंग्यार्थ का बोध होता है। व्यंग्यार्थ मतलब व्यंग का कहाँ पर बोध होता है? व्यंजना शब्द शक्ति में क्या होता है? व्यंग्यार्थ का बोध होता है। हमें उम्मीद है आपको पूरे क्वेश्चन बड़े अच्छे पसंद आ रहे हैं। आप इसी तरह अपना अध्ययन करते रहें।